किडनी के लिए हरसिंगार फूल कैसा है? हरसिंगार एक फूल होता है जो बहुत ही खुशबूदार होता है। ये सफ़ेद रंग का होता है और दिखने में बड़ा ही सुंदर दिखाई देता है, लेकिन इसके औषधीय गुणों से आप वाकिफ नहीं होंगे। जी हाँ, हरसिंगार का पौधा एक आयुर्वेदिक जड़ी बूटी के रूप में काम करता है। इसके फल, पत्ते, बीज, फूल और यहाँ तक कि इसकी छाल, इन सभी का प्रयोग कई शारीरिक समस्याओं को दूर करने में मदद करता है। हरसिंगार को night jasmine और पारिजात के नाम से भी जाना जाता है। इसके फूलों का इस्तेमाल अक्सर भगवान को चढ़ाने के लिए करते हैं। आज हम आपको हरसिंगार के फूलों के कुछ फायदे बताएंगे और साथ ही ये भी जानेंगे कि किडनी के लिए ये कैसे फायदेमंद होता है। नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel kidney treatment without dialysis में, जहां आपको किडनी से संबंधित हर प्रकार की जानकारी आसानी से मिल जाती है। ऐसे ही आज हम आपको हरसिंगार के कुछ फायदों के बारे में बताने वाले हैं और साथ ही ये भी जानेंगे कि ये फूल किडनी के लिए कैसे फायदेमंद है। अपने विषय पर आगे बात करेंगे, लेकिन इससे पहले जिन लोगों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वह जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें और हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें। आइए जानते हैं हरसिंगार फूलों के कुछ फायदे। हरसिंगार का फूल बेशक छोटा होता है, लेकिन इसके फायदे बिल्कुल भी छोटे नहीं हैं। इसके फायदे इतने बड़े हैं कि इसका प्रयोग आपको उन सभी बीमारियों से दूर रखता है जो आपको शरीर में परेशानी बनाती हैं, जो आपके शरीर में परेशानी का कारण बन सकती हैं, साथ ही आपकी किडनी के लिए हानिकारक हो सकती हैं। लेकिन आपको बता दें, इसका सेवन किडनी के मरीज बिल्कुल ना करें, ये उनकी डैमेज किडनी के काम में रुकावट डाल सकता है। इसलिए किडनी के मरीजों को इसको अपनी डाइट में शामिल नहीं करना है और स्वस्थ किडनी वाले ही व्यक्ति इसको अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं। आइए जानते हैं इसका पहला फायदा। हरसिंगार आपके हार्ट को स्वस्थ रखने में मदद करता है। जिनका कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है उन्हें अक्सर हार्ट में दिक्कत हो जाती है, क्योंकि शरीर में कोलेस्ट्रॉल बढ़ने से आपका ब्लड साफ नहीं रहता और जब ऐसा ब्लड आपके हार्ट तक पहुंचता है तो इससे आपका हार्ट ब्लड को सही से पंप नहीं कर पाता, जिसके कारण आपको हार्ट से जुड़ी दिक्कतें हो जाती हैं। इसके लिए जरूरी है कि आप हरसिंगार की जड़ या उसकी छाल का सेवन करें। इसके लिए आप इसकी जड़ या उसकी छाल को सुखाकर और फिर उसको पीसकर उसका पाउडर बना लें और उसका सेवन रोजाना सुबह करें। इससे आपका हार्ट स्वस्थ रहता है। इसका अगला फायदा है कि यह आपके पाचन तंत्र को ठीक रखता है। Ayurveda के हिसाब से हरसिंगार का सेवन करना आपके पाचन तंत्र यानी कि डाइजेस्टिव सिस्टम को ठीक रखने में मदद करता है। इसके लिए आप इसकी पत्तियों के रस को पी सकते हैं। इससे आपका पेट सही ढंग से साफ होता है और आपको पेट से जुड़ी कोई दिक्कत भी नहीं होती।
नेक्स्ट है diabetes के खतरे को दूर रखें। हरसिंगार में लिनोलिक एसिड पाया जाता है जो diabetes से आपको बचाने में मदद करता है। हरसिंगार की जड़ में महत्वपूर्ण एंटी डायबिटिक गुण पाए जाते हैं जो आपके ब्लड में शुगर के स्तर को कंट्रोल करते हैं, जिससे आप diabetes के खतरे से दूर रहते हैं और आपकी किडनी स्वस्थ रहती है। हरसिंगार का प्रयोग कई जगहों पर हर्बल उपचार की तरह होता है। इसमें ब्लड प्यूरिफिकेशन के गुण होते हैं जो आपके ब्लड को साफ रखते हैं। जब आपका ब्लड साफ रहता है तो इससे आपकी किडनी भी स्वस्थ रहती है। हरसिंगार में हेप्टोप्रोटेक्टिव एक्टिविटी पाई जाती है जो ब्लड डिटॉक्सिफिकेशन में सहायक मानी जाती है और जब आपका ब्लड साफ होता है तो आपका शरीर कई बीमारियों से दूर रहता है, जिसमें हाई ब्लड प्रेशर भी शामिल है। जिन्हें हाई ब्लड प्रेशर की समस्या बनी रहती है तो इससे उनकी किडनी में खराबी होने की संभावनाएं अधिक हो जाती हैं। इसलिए ऐसा कहना कि हरसिंगार आपकी किडनी को स्वस्थ बनाए रखने में मदद करता है, ये बिल्कुल भी गलत नहीं होगा। हरसिंगार आपको अस्थमा जैसी परेशानी से भी दूर रखता है। अस्थमा में लोगों को सांस से जुड़ी तकलीफें होती हैं, जिसमें उन्हें कभी-कभी सांस लेने में बहुत ज़्यादा परेशानी होने लगती है। इसके लिए हरसिंगार काफ़ी फायदेमंद माना गया है। हरसिंगार के पत्ते एंटी अस्थमेटिक और एंटी एलर्जिक गुणों से भरपूर होते हैं, जो आपको इस परेशानी से दूर रखते हैं। जो लोग गठिया रोग से पीड़ित हैं उनके लिए हरसिंगार के फूलों का अर्क काफ़ी फायदेमंद माना गया है। इसमें एंटी अर्थराइटिस के गुण होते हैं जो आपको जोड़ों के दर्द से दूर रखते हैं। इसके साथ ही हरसिंगार का पौधा एंटी डिप्रेसेंट गुण से भरपूर होता है, जिससे आप स्ट्रेस और depression से खुद को बचा सकते हैं। इसके लिए आप हरसिंगार की चाय पी सकते हैं। अगर आप हरसिंगार के फूल का इस्तेमाल करते हैं तो इसमें रोग से लड़ने की शक्ति होती है, जो आपको जुकाम, बुखार और खांसी जैसी परेशानी से दूर रखती है। हरसिंगार में लैक्सेटिव प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं, जिससे आपको पेट में कॉन्स्टिपेशन की समस्या नहीं होती। जैसा कि हमने आपको पहले ही बताया कि इसमें ब्लड डिटॉक्सिफिकेशन के गुण होते हैं जो आपके ब्लड को साफ रखते हैं, जिससे आपको त्वचा से जुड़ी समस्या नहीं होती और आप त्वचा में खुजली, रैशेज और स्किन के इन्फेक्शन से दूर रहते हैं। तो ये थी हरसिंगार के बारे में कुछ जानकारी, जिन्हें आपको ध्यान में रखकर ही इसका सेवन करना है। और हाँ, ध्यान रहे, किडनी खराब है तो इसका सेवन नहीं करना है। ये उनके लिए हानिकारक हो सकता है जिनकी किडनी पहले से ही खराब है या जिनकी किडनी में किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम है। अगर आप किडनी की किसी भी समस्या से परेशान हैं तो आप कर्मा Ayurveda से संपर्क कर सकते हैं। कर्मा Ayurveda में आपको किडनी से जुड़ी सभी समस्याओं का आयुर्वेदिक उपचार मिलता है जो पूरी तरह सफल है और इसका कोई दुष्प्रभाव नहीं होता। कर्मायुर्वेदा उपचार केंद्र में आपको किडनी से जुड़ी सभी प्रकार की समस्याओं का समाधान मिलता है। कर्मायुर्वेदा में आपको बेहतर डाइट की जानकारी भी दी जाती है, क्योंकि यहाँ आपको कुशल डाइटिशियन मिलेंगे जो आपको डाइट से जुड़ी सभी जरूरी जानकारी देंगे। अगर आप Dialysis और किडनी ट्रांसप्लांट की समस्या से दूर रहना चाहते हैं तो इसके लिए आप कर्मायुर्वेदा उपचार केंद्र से संपर्क कर सकते हैं। आप किसी भी वक्त हमें कॉल कर हमसे संपर्क कर सकते हैं और हमारे एक्सपर्ट से सलाह ले सकते हैं। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताएं और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो आप इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।